हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। दोस्तों, यहाँ पर रेलवे भर्ती परीक्षाओं को लेकर बड़ा अपडेट यहाँ पर रेलवे के द्वारा जारी किया गया है, जिसमें यहाँ पर जो आपकी एग्ज़ामें हैं रेलवे की, जो आने वाली एग्ज़ामें हैं वो आपकी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए, जो कि NEET वगैरह जेई वगैरह के एग्ज़ाम करवाते हैं, वो यहाँ पर अब एग्ज़ामें करवाएगी। तो ये यहाँ पर अपडेट रेलवे के द्वारा जारी किया गया है। तो देखते हैं क्या चीज़ है, स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट जरूर कर लीजिएगा। आगे की
8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड का 8400400400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर आपका जो भी आपका डाउट है उस सवाल की फ़ोटो खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12 IIT, NEET, JEE, CBSE board और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने Doubt को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
अपडेट के लिए। दोस्तों, आपने देखा होगा काफ़ी दिन पहले, यानी दस से आठ से दस दिन पहले यहाँ पर रेलवे के द्वारा एक प्रस्ताव है वो पारित करने के लिए पेश किया गया है, जिसके अंदर आपके काफ़ी रेलवे में बदलाव होने वाले हैं। जैसे कि रेलवे के सरकारी स्कूल हैं जो रेलवे यहाँ पर खुद चलाता है, उन स्कूलों को यहाँ पर ख़त्म किया जाएगा या फिर उनको आपका जो CBSE की जो स्कूलें हैं, जो आपकी केंद्रीय विद्यालय हैं, उनको सरेंडर किया जाएगा। अदरवाइज़ वहाँ पे केंद्रीय विद्यालय नहीं है या फिर नहीं सरेंडर किया जाता है तो उनको स्टेट गवर्नमेंट के हवाले किया जाएगा। ये यहाँ पर एक बड़ा बदलाव था जो यहाँ पर प्रस्ताव है वो रखा गया है। और दूसरा आपका हॉस्पिटल के बारे में, जिसमें यहाँ पर आम आदमी अब रेलवे हॉस्पिटल में सुविधाएँ ले सकेगा, ये भी यहाँ पर एक बड़ा बदलाव था। और भी यहाँ पर काफ़ी बदलाव किए गए थे, जिसमें यहाँ पर एक मुख्य रूप से ये था कि जितने भी rrb हैं उनको यहाँ पर समाप्त किया जाएगा, क्योंकि जो आपका एनटीए, जो आपका सीईटी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर करवाया जाएगा, जो कि यहाँ पर अगले साल में आपका 2022 में आयोजित किया जाएगा। तो वो टेस्ट होने के बाद में जो एनटीए यहाँ पर कंडक्ट करवाएगी, तो उसके बाद में rrb की भूमिका बहुत ही कम हो जाएगी, क्योंकि एक आपका प्री टेस्ट है वो आपका एनटीए करवा लेगा सीईटी के रूप में, उसके बाद में rrb जो मेंस टेस्ट है वो यहाँ पर करवाने होते हैं, तो उनके लिए ज़्यादा भूमिका नहीं होने की वजह से ये प्रस्ताव लाया गया है, जिसमें बोला गया है कि जितने भी rrb हैं, 21 rrb वर्तमान में कार्यरत है रेलवे में, तो उनको यहाँ पर ख़त्म किया जाएगा। चाहे तो अगर चाहे तो रेलवे अपनी तरफ से एक रेलवे का बोर्ड बना सकता है, एक बोर्ड, उसके बाद में आपका एनटीए वगैरह, एनटीए को जो निर्देश दे, जो एनटीए को बताए कि किस प्रकार से वैकेंसी उनको कंडक्ट करवानी है, किस प्रकार से लेने हैं, कितने कैंडिडेट लेने हैं, कितनी वैकेंसी है, इस सारी चीज़ों के लिए अगर रेलवे चाहे तो एक यहाँ पर बोर्ड बना सकता है। बाकी इतने 21 rrb का कोई काम नहीं है, इनको यहाँ पर ख़त्म किए जाने का प्रस्ताव है वो जारी किया गया है। देख सकते हो प्रयागराज, प्रयागराज के अंदर रेलवे भर्ती परीक्षा की जिम्मेवारी एनटीए को देने की हुई तैयारी। रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ को जगह अब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए को रेलवे की परीक्षा करवाने की ज़िम्मेदारी देने की तैयारी है। रेलवे बोर्ड इसे लेकर तैयारी कर रहा है। हालाँकि अभी अंतिम फैसला नहीं हुआ है। हाईकोर्ट से संबंधित परीक्षा या फिर NEET जेआरएफ संबंधित कई महत्वपूर्ण परीक्षाएँ कराने वाली एनटीए से ही रेलवे भर्ती समेत अन्य परीक्षाएँ कराने का कराने को लेकर मंथन हुआ है। एनटीए द्वारा रेलवे की परीक्षा कराए जाने पर रेलवे भर्ती बोर्ड और रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ को बंद किया जाएगा। रेलवे की ज़्यादातर भर्ती, ज़्यादातर परीक्षाएँ अब ऑनलाइन ही होने लगी हैं। तो ये यहाँ पर बड़ा अपडेट है। आरआरसी के भी लिए भी इसमें बोला गया, पर उस लेटर के अंदर ऐसा कुछ नहीं लिखा गया था आरआरसी के बारे में। तो आरआरसी एक अलग रहता है क्योंकि सब कुछ rrb कनेक्ट करवाता है। आरआरसी के अंदर सिर्फ और सिर्फ लेवल वन की जो पोस्ट आती है उनका फिजिकल आरआरसी कंडक्ट करवाता है। फिर जो डिपार्टमेंटल जो भी जीडीसी, एलडीसी वगैरह एग्जाम आती है वो यहाँ पर आरआरसी कंडक्ट करवाता है। तो ये आरआरसी की भूमिका बिल्कुल अलग रहती है जीडीसी से। तो वो यहाँ पर बड़ा अपडेट है। तो देखते हैं आगे क्या यहाँ पर इसको लेकर फैसला होता है, तो वो चीज़ आपके साथ शेयर की जाएगी। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।